स्टॉक जिनी में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्ता भी शेक्रमा और दोस्तों देखिए शांदार तेजी आज के दिन भी स्टॉक में हमें देखने को मिल रही है हम बात कर रहे हैं नदर तन ट्राइडेंट लिम्टेट के बारे में दोस्तों आज ह करें बाइंग एंड सेलिंग कॉंटिटी की तो बाइंग एंड बाइंग ही यहां पर होती हुई हमें दिखाई दे रही है स्टॉक में डिलिबरेबल कॉंटिटी की बात करें तो चाहिए अच्छी खासी डिलिबरी आप जो कह सकते हैं डिलिबरेबल कॉंटिटी यहां पर उठाई जा चुकी है ट्राइडेंट स्टॉक के अंदर तो फटाफट से यहां पर हम इसके चार्ट के बारे में भी डिसकस करते हैं और पताते हैं क्या स्ट्रेटेजी अब हमें अपना कर चलनी चाहिए स्टॉक के अंदर यह देखिए उसका आपके सामने ट्राइडेंट का लिचार्ट हमने लगा हुए लगतार स्टॉक में क्रीन बुलिश केंडल्स जो हैं हमें यहां पर देखने को मिल रही है 14 रुपे 55 पैसे पर स्टॉक ट्रेड करता हुआ यहां पर नजरार है और हमने आपको जो सपोर्ट बदाया था हमारा सपोर्ट नीचे की तरफ है और बिल्कुल भी प्रेक होता हुआ नहीं दिखरा 38 रुपे 81 पैसे के करीब हमने एक सपोर्ट बदाया था नीचे जो कि आपको बरकरार लगा कर चल ला है दोस्तों देखिए हमारा नेक्स्ट टार्गेट जो हमने बदाया था 60 रुपीस का वो भी चल्द ही अचीव होता आपको दिखने वाला है ट्राइडेंट के अंदर तो देखिए सबसे पहले तो आपको क्या करना है दोस्तों अगर आपके पॉर्टफोलियो में दिक्कत स्टॉक शामिल है हम देखिए निचले लेवल से यानिकी 40 रुपे के लेवल से ही इसमें बाइंग की रिक्मेंडिश देते जा रहे थे और अगर आपके पॉर्टफोलियो में दिक्कत स्टॉक शामिल है तो डेफिनिटली आपको अच्छा खासा मुनाफ़ा यहां पर बना चुके हैं तो बिल्कुल आपको कंटिन्यू होल्ड करके रखना है इस स्टॉक को 60 रुपे के टारगेट्स जल्दी अ च्छीब करते ही तो बिल्कुल यही ही अणिदीति आपको अपनानी है दोस्तों आपको बिल्कुल होल्ड करके रखना है इस स्टॉक को तो यही पताने के लिए हमने वीडियो बनादे है यदि आपको व्र juDI बनाती है तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद